पीले फूलों वाला अमलतास का पेड़ सड़कों के किनारे और बगीचों में प्रायः मिल जाता है। इस पेड़ के पत्तों, फूलों और जड़ का औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है तथा इसकी फली का गूदा विशेष रूप से उपयोगी होता है। अमलतास का वृक्ष काफ़ी बड़ा होता है, जिसकी ऊंचाई 25 से 30 फुट तक होती है। इसके फूलों में कोई गंध नहीं होती। इसकी फलियां एक से दो फुट लंबी और बेलनाकार होती हैं। फली में 25 से 100 तक चपटे व हल्के पीले रंग के बीज होते हैं। इनके बीच में काला गूदा होता है, जो दवाई में काम आता है। अमलतास के विभिन्न भाषाओं में नाम: संस्कृत आरगवद, हिंदी अमलतास, मराठी बाहवा, गुजराती गरमालो, बंगाली सौंदाल, अंग्रेजी pudding pipe tree, Latin Cassia fistula. अमलतास के आयुर्वेदिक गुण। आयुर्वेद के अनुसार अमलतास के रस में मधुरता, तासीर में शीतल, भारी, स्वादिष्ट, कफ का नाश करने वाला, पेट को साफ करने वाला है। साथ ही यह ज्वर, दाह, हृदय रोग, रक्तपित्त, वातव्याधि, शूल, गैस, प्रमेह एवं मूत्रकष्ट नाशक है। अमलतास के फायदे। अमलतास के औषधीय गुण। पहला, त्वचा रोग। त्वचा रोगों में इसका गूदा पाँच ग्राम इमली और तीन ग्राम पानी में घोलकर नियमित प्रयोग से लाभ होता है। इसके पत्तों को बारीक पीसकर उसका लेप भी साथ-साथ करने से लाभ मिलता है। दूसरा, कब्ज दूर करने के लिए एक चम्मच फल के गूदे को एक कप पानी में भिगोकर मसलकर छान लें। इसके प्रयोग से कब्ज दूर हो जाता है। तीसरा, सूखी खांसी ठीक करने के लिए आप इसके फूलों का अवलेह बनाकर सेवन करें। इससे आपकी सूखी खांसी दूर हो जाएगी। चौथा, गले की खराश ठीक करने के लिए इसकी जड़ की छाल का काढ़ा बनाकर गुनगुने काढ़े से गरारा करने से फायदा मिलता है। पांचवा, एसिडिटी ठीक करने के लिए इसके फल के गूदे को पानी में घोलकर हल्का गुनगुना करके नाभि के चारों ओर 10 से 15 मिनट तक मालिश करें। यह प्रयोग नियमित करने से स्थायी लाभ होता है। छठा, श्वास रोग। अस्थमा के रोगी के फेफड़ों का कफ निकालने और कब्ज को दूर करने के लिए फलों का गूदा दो ग्राम पानी में घोलकर गुनगुना सेवन करना चाहिए।
सातवां, बिच्छू का विष। अमलतास के बीजों को पानी में घिसकर बिच्छू के डंक वाले स्थान पर लगाने से कष्ट दूर होता है। आठवां, चर्म रोगों पर। अमलतास के पत्तों को सिरके में पीसकर बनाए लेप की चर्म रोगों यानी दाद, खाज खुजली, फोड़े फुंसी पर लगाने से रोग दूर होता है। यह प्रयोग कम से कम तीन हफ्ते तक अवश्य करें। नौवां, कान के रोग में इसके काढ़े को कान में डालने से कान का बहना बंद हो जाता है। दसवां, कंठमाला। इसकी जड़ को चावलों के पानी के साथ पीसकर सूंघने और लेप करने से कंठमाला ठीक होती है। ग्यारहवां, अमलतास के छिलकों को उबालकर इसमें शक्कर मिलाकर पिलाने से गर्भवती औरत को आराम से प्रसव हो जाता है। यह थी थोड़ी सी जानकारी अमलतास की। पसंद आई हो तो कमेंट करें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।